ये patliputra university का b.ed का question paper है सेकेंड ईयर का। 2018-20 सेशन का ये पेपर है, जिसका कि एग्ज़ाम 2021 में हुआ है। कोरोना के वजह से थोड़ा सा डिले ये एग्ज़ाम हुआ है। ये पेपर है ASSESSMENT FOR LEARNING का। ये एग्ज़ाम तीन घंटे के हुए थे और इस पेपर का टोटल मार्क्स है 80, पासिंग मार्क्स 36 होता है। आइए पेपर को देखते हैं। ये पेपर टोटल थ्री सेक्शंस में आए हैं। सेक्शन ए में आपको आठ क्वेश्चंस मिलेंगे, जिसमें से केवल पाँच क्वेश्चंस ही आपको बनाने थे। इस सेक्शन का सारा क्वेश्चन दस दस मार्क्स का है, यानी कि सेक्शन ए पचास नंबर का है। क्वेश्चन फर्स्ट है, explain the different kind of test and discuss the general steps of a test construction. यानी कि टेस्ट जो होते हैं, परीक्षण जो होते हैं, उसके कितने प्रकार होते हैं, उसके सारे काइंड्स को यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। और एक टेस्ट कंस्ट्रक्ट कराने में, यानी कि एक परीक्षण की रचना करने में क्या-क्या सामान्य चरण होंगे, क्या-क्या स्टेप्स होंगे, वो सारे यहाँ पे लिखने हैं। जैसे टेस्ट कराने के लिए हम लोग को पहले प्लान करना होगा कि टेस्ट कराना है, उसके बाद ये भी प्लान करना होगा कि पेपर किस टाइप का होगा, जैसे ऑब्जेक्टिव टेस्ट कराना है या डिस्क्रिप्टिव टेस्ट कराना है, तो ये सारे स्टेप्स को लिखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do you mean by normal distribution, describe chief characteristics of NPC. यानी कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन किसको कहते हैं, सामान्य वितरण किसको कहते हैं, और सामान्य संभावना वक्र की मुख्य विशेषता को यहाँ पे लिखना है। एनपीसी के चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स को यहाँ पे लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, define assessment and evaluation, write its need and importance. आकलन और मूल्यांकन का परिभाषा लिखना है यहाँ पे। आकलन यानी असेसमेंट किसको कहते हैं और इवैल्यूएशन किसको कहते हैं, और इन दोनों का क्या नीड है, क्या इम्पोर्टेंस है। असेसमेंट कराना, इवैल्यूएशन कराना, मूल्यांकन करना क्यों ज़रूरी है, और ज़रूरी है अगर उसका इम्पोर्टेंस है, क्यों है, वो लिख देना है। उसके बाद फिर बताना है कि उसकी क्या-क्या नीड होंगे, क्या-क्या ज़रूरत होगी कराने के लिए। नेक्स्ट है, discuss in detail the basic characteristics of a good measuring tool. एक अच्छे मेजरिंग टूल का क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है वो यहाँ पे लिखना है। मतलब एक अच्छे मापन उपकरण की क्या विशेषता होगी वो सब यहाँ पे लिखना है। एक मेजरिंग टूल है जो बहुत अच्छा है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगी, उसकी विशेषता क्या होगी, वो अच्छे से मेज़र करेगा, एग्जैक्ट वैल्यू देगा, यही सब लिखेंगे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the concept of ASSESSMENT FOR LEARNING and assessment of learning. ASSESSMENT FOR LEARNING और असेसमेंट ऑफ लर्निंग का कॉन्सेप्ट क्या है, मतलब ये किसको बोलते हैं वो यहाँ पे लिखना है। अधिगम के लिए आकलन और अधिगम का आकलन दोनों क्या चीज़ है वो यहाँ बताना है।
आकलन जो होते हैं ना, असेसमेंट जो होते हैं ना, वो दो तरीके के होते हैं। एक होते हैं जो लर्निंग कराने के लिए किया जाता है और एक होता है जो लर्निंग हो गया तो उसके बाद कराते हैं कि कितना लर्निंग हुआ है, कितना अधिगम हुआ है, उसके लिए कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss assignment, project and performance as an assessment tool. Assessment tool यानी आकलन के उपकरण। आकलन के जो उपकरण होते हैं वो बहुत सारे होते हैं, जैसे असाइनमेंट से आकलन किया जाता है, प्रोजेक्ट से किया जाता है, परफॉर्मेंस से किया जाता है। तो इन सबको बताना है कि ये सब क्या है, पूरा एक्सप्लेन करके लिखना है कि असाइनमेंट क्या होगा, प्रोजेक्ट क्या होगा, परफॉर्मेंस क्या होगा और इन सब का इस्तेमाल हम लोग असेसमेंट के लिए कैसे कर सकते हैं, असेसमेंट टूल के रूप में ये कैसे यूज़ होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है calculate the mean from the following frequency distribution. ये एक पूरा टेबल दिया हुआ है, इस टेबल में हम लोगों को मीन निकालना है कि इसका मीन क्या होगा, यानी कि मध्यमान निकालना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain the role of ICT in improving quality of examination. परीक्षा की गुणवत्ता सुधारनी होगी तो उसके लिए आईसीटी जो है वो किस तरीके से रोल प्ले करेगा। आईसीटी यानी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। अब स्टार्ट होगा सेक्शन बी। सेक्शन बी में चार क्वेश्चंस बनाने हैं जिसमें से छः क्वेश्चन दिए हुए हैं। पहला क्वेश्चन है थिंकिंग स्किल के बारे में लिखना है, चिंतन कौशल क्या होता है। दूसरा है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड टेस्ट, मतलब कि एक अच्छा परीक्षण का विशेषता क्या होगा वो यहाँ पे बताना है। नेक्स्ट है लर्नर प्रोफाइल, यानी जो लर्नर होते हैं, अधिगमकर्ता जो होते हैं, उनके प्रोफाइल के बारे में लिखना है, वो कैसे होंगे, क्या होंगे, वो सब बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सी सी ई यानी कि कंटिन्यूअस एंड कम्प्रीहेंसिव इवेल्युएशन, सतत और व्यापक मूल्यांकन किसको कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है असेसमेंट ऑफ परफॉर्मेंस, ये क्या होता है, निष्पादन का आकलन किसको कहते हैं। और क्वेश्चन बैंक क्या होता है, कैसा होता है क्वेश्चन बैंक, क्या होता है क्वेश्चन बैंक में, वो सब लिखना है यहाँ पे। तो ये छः क्वेश्चन में से केवल चार क्वेश्चन करने हैं आपको और एक क्वेश्चन जो है वो पाँच मार्क्स का है, यानी कि सेक्शन बी बीस मार्क्स का है। अब है सेक्शन सी, ये दस मार्क्स का है, इसमें आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे, सारे क्वेश्चन एक एक मार्क्स के होंगे। पहला क्वेश्चन है वर्ग मध्य मूल विचलन खाली जगह भी कहलाता है, मतलब कि रूट मीन स्क्वायर डेविएशन, और क्या कहलाता है वो यहाँ पे लिखना है। आर एम एस डेविएशन को और क्या कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है blank quartile is also the median, मतलब कि कौन से चतुर्थक को मध्यिका भी कहा जाता है, यानी कि मीडियन भी कहा जाता है कौन से क्वार्टाइल को। नेक्स्ट है blank is the measure of dispersion, यानी कि विचलनशीलता का एक माप है। यहाँ पे क्या लिखेंगे वो बताना है, क्या विचलनशीलता का माप है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है full form of C B C S. C B C S का क्या फुल फॉर्म है? नेक्स्ट क्वेश्चन है percentile blank is equal to median, यानी कि कौन सा परसेंटाइल जो है वो मीडियन के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है value of correlation always lies between, मतलब कोरिलेशन का जो वैल्यू है वो किसके और किसके बीच लाई करेगा, सहसंबंध का जो मान है वो किन दो रेंज के बीच लाई करता है वो लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of N R T. N R T का फुल फॉर्म क्या है वो बताना है। Who gave the classification of cognitive learning. Cognitive learning के क्लासिफिकेशन को किसने दिया है? संज्ञानात्मक अधिगम के वर्गीकरण को किसने दिया है? Observation is a blank technique of evaluation, मतलब कि ऑब्जर्वेशन जो है वो किस तरीके का टेक्निक है इवेल्युएशन करने का, निरीक्षण जो है वो मूल्यांकन करने का कैसा टेक्निक है। अब ये लास्ट क्वेश्चन है इस पेपर का, what is the mode of the following data. यहाँ पे एक डेटा दिया हुआ है और बताना है कि इन आंकड़ों का मोड क्या होगा, क्योंकि थ्री इसमें ज़्यादा बार आया है, मैक्सिमम टाइम्स आया है। अगर हमारा ये वीडियो आपके लिए ज़रा भी यूज़फुल रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। b.ed के कोई भी notes, TLM, assignment, internship diary कुछ भी चाहिए तो हमारे प्लेलिस्ट को चेक कीजिए, सब कुछ वहाँ पे ईजिली अवेलेबल है। आपके चैनल लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलेगा और इस टाइप के वीडियोस हम डालने के लिए मोटिवेटेड होंगे। Thank you.